दोस्तों, अगर आप पहली बार माँ बनने जा रहे हैं तो आपके दिमाग में भी कई बार ये सवाल आता होगा कि मेरी Delivery आगे नॉर्मल होगी या फिर सिजेरियन होगी। तो दोस्तों, कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जिनसे आप खुद ही समझ सकते हैं कि आपकी Delivery आगे चल के नॉर्मल होने वाली है या फिर सिजेरियन होने वाली है। तो क्या होते हैं वो लक्षण जो कि महिला खुद ही समझ सकती है, जिनसे वो आइडिया लगा सकती है कि उनकी Delivery नॉर्मल ही होगी। तो ये जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा स्वागत करती हूँ आपका इस नई वीडियो के साथ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता देती हूँ कि सभी महिलाओं की Normal Delivery होना नामुमकिन होता है, क्योंकि हर महिला की जो pregnancy होती है वो अलग तरीके की होती है। कई महिलाओं की healthy pregnancy होती है तो कुछ महिलाओं को बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस अपनी प्रेगनेंसी के दौर में होती हैं। तो दोस्तों, जिन महिलाओं की Delivery नज़दीक आते आते भी गर्भ में शिशु ब्रीच पोजीशन में होता है, या फिर ऐसी महिलाएं जिन महिलाओं को बार-बार मिसकैरेज की हिस्ट्री रही हो, या फिर जिन महिलाओं के यूट्रस में या फिर प्राइवेट पार्ट में किसी तरीके का इन्फेक्शन होता है, या फिर ऐसी महिलाएं जिनको प्लेसेंटा प्रीविया की शिकायत होती है,
या फिर आपको थ्रू आउट प्रेगनेंसी में बहुत बार ब्लीडिंग और स्पॉटिंग की समस्या रही हो।
इसके अलावा जिन महिलाओं का बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ रहता है, ऐसी महिलाओं को Normal Delivery होने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। इनकी Normal Delivery होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं। तो ये तो बात थी उन महिलाओं की जिनका कि सिजेरियन के द्वारा ही Delivery हो सकता है। लेकिन ऐसी महिलाएं जो बिल्कुल हेल्दी हैं, उनके कुछ सामान्य ऐसे लक्षण दोस्तों मैं आपको बताने वाली हूँ जिनसे आप समझ सकते हैं कि आपकी Delivery नॉर्मल ही होगी। तो सबसे पहले आपको बता देती हूँ दोस्तों कि जब आप शुरुआती दौर में डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर द्वारा आपको एक ईडीडी दी जाती है, यानी कि एस्टिमेटेड Delivery डेट दी जाती है कि फलां डेट में आपका बेबी होगा। तो जो भी आपकी एस्टिमेटेड Delivery डेट होती है उससे चार हफ्ते पहले ही आपको कुछ ऐसे लक्षण अपने गर्भ में दिखने लग जाते हैं, अपने शरीर में बदलाव दिखने लग जाता है, जिनसे आप समझ सकते हैं कि आपकी Normal Delivery होना बिल्कुल तय होता है। तो इसमें दोस्तों सबसे पहला जो लक्षण जिससे आप समझ सकते हैं उसमें ये दोस्तों कि जैसे ही आपका आठवां महीने से नौवां महीना लगता है तो आपके गर्भ में जो शिशु होता है उसकी मूवमेंट बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। मूवमेंट दोस्तों इसलिए शिशु गर्भ में कम करने लग जाता है क्योंकि बेबी का जो हेड है वो डाउन हो जाता है और वो जो है आपके पेट से नीचे खिसक खिसक के आपके पेल्विस एरिया पर फिक्स होने लगता है। तो जब बच्चे का हेड फिक्स हो जाता है तो उसके बाद उसकी जो मूवमेंट होती है वो बिल्कुल कम हो जाती है, क्योंकि बच्चा बिल्कुल भी उलट-पलट नहीं करता है, लेकिन वो अपने हाथ पैर हिलाता रहता है। तो इस दौरान आपको बहुत कम कम मूवमेंट आपको होती है। तो ऐसे में आप समझ जाइए कि आपकी Normal Delivery होना तय है। दूसरी बात दोस्तों कि प्रेगनेंसी के अंतिम दौर में अगर आपको बार-बार पेशाब आ रही है तो ये भी Normal Delivery होने का एक अहम लक्षण होता है।
दोस्तों, जब आपका शिशु गर्भ में नीचे की ओर अपना सर कर लेता है तो ऐसे में आपका जो यूरिनरी ब्लैडर होता है उस पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है और उस पर दबाव पड़ने की वजह से आपको बार-बार पेशाब आने लग जाती है। तो अगर आपको हर 5 से लेकर 7 मिनट में पेशाब आने लगे, ये भी एक लक्षण है Normal Delivery होने का। तीसरा है दोस्तों कि जब आपके बच्चेदानी का मुंह खुलने लग जाता है तो ये भी एक बहुत बड़ा संकेत होता है जिससे आप समझ सकते हैं कि आपकी Delivery नॉर्मल होगी। इसके अलावा दोस्तों चौथा जो लक्षण होता है वो होता है महिलाओं के पेट के निचले साइड में दर्द होना, ऐंठन होना और कभी-कभी पेट का कड़क हो जाना। जी हाँ दोस्तों, जब आपका शिशु गर्भ में नीचे की ओर खिसक जाता है तो आपको नीचे की ओर बहुत ज़्यादा दर्द सा महसूस होता है। आपको इतनी ज़्यादा ऐंठन महसूस होगी कि आप कई बार इसे असहज महसूस कर सकती हैं। आपको बता दो दोस्तों कि जो शिशु होता है उसका जो सबसे भारी भरकम हिस्सा होता है वो होता है उसका सिर। तो जब बच्चे का सिर नीचे की ओर फिक्स होने लग जाता है तो ऐसे में वो गर्भाशय के निचली साइड में बहुत ज़्यादा दबाव देने लग जाता है, जिससे कि गर्भाशय के निचले साइड में बहुत ज़्यादा दर्द महिलाओं को महसूस होता है, ऐंठन होती है और कई बार पेट कड़क होना भी बहुत ज़्यादा नॉर्मल होता है। तो दोस्तों ये 4 लक्षण हैं जिनसे आप बिल्कुल समझ सकते हैं कि आप बच्चे को नॉर्मली ही जन्म देने वाली हैं, Normal Delivery आपकी होने वाली है। हालांकि जब आपके Delivery के दिन नज़दीक आएंगे तो आपकी डॉक्टर भी आपको बता देगी कि आपकी Delivery नॉर्मल होगी या फिर सिजेरियन होगी, लेकिन ये कुछ ऐसे लक्षण हैं जिनसे आप खुद ही पता कर सकती हैं कि आपकी Delivery नॉर्मल होने वाली है। तो उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching दोस्तों, फिर मिलूंगी आपसे नई वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.